Hi everyone, Bangladesh versus Afghanistan के बीच जो 14 जुलाई को टी ट्वेंटी का सीरीज खेला जाएगा, इस मैच में आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग की बेहतर टीम बनाना चाहते हैं, अपनी टीम को रैंक कराना चाहते हैं, तो फिर मैं आपको ऐसा चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बताने वाला हूं इस मैच के, जिनका काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और ऐसे प्लेयर को अगर ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करते हो तो ग्रैंड लीग की टीम आपका डेफिनेटली रैंक करेगी। साथ में ऐसे चार प्लेयर को लोग इग्नोर करेंगे स्मॉल लीग की टीम में। अगर आप इस प्लेयर को स्मॉल लीग में ट्राई करते हो तो फिर आप स्मॉल लीग को भी जैकपॉट बना सकते हो। साथ में पिच रिपोर्ट का कंडीशन भी बता दूंगा, क्योंकि Sylhet international cricket ground Bangladesh में मैच होने वाला है और दोनों टीम के एक एक प्लेयर का सीन क्लियर कर दूंगा, क्या हेड टू हेड रिकॉर्ड है, क्या रिसेंट परफॉर्म है, जिससे कि आप 11 प्लेयर का बेहतर टीम बना पाओगे और अपनी टीम को ग्रैंड लीग स्मॉल लीग हर जगह अच्छा खासा रैंक दिला सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप किए वीडियो को देखना और एक लाइक जरूर कर देना। जो लोग चैनल पर नए आए हैं चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है मेरा Telegram join करना, जहां फाइनल पिच रिपोर्ट कोई भी अपडेट आते हैं बता दिया जाता है, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम भी मिलती है। तो इसलिए जाओ डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, वहां से ज्वाइन हो जाना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पिच रिपोर्ट की ही बात कर लेते हैं। Sylhet international cricket ground Bangladesh में मैच होने वाला है। यहाँ पे यहाँ पे टी ट्वेंटी के आठ मैच टोटल खेले गए हैं, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाले एक और सेकंड बैटिंग करने वाले सात मैच को विन किए हैं। चेस करना काफ़ी आसानी होता है, जबकि 2018 के बाद कोई भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेले गए हैं। रिसेंट में कुछ मैच खेले गए हैं जो ह्यूमन वाले हैं, उसका मैं रिकॉर्ड आपको दिखा दूंगा, जिससे कि थोड़ा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। वैसे ये बैलेंस पिच है, नॉर्मली देखोगे दोनों टीम के ऑलराउंडर थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ऑलराउंडर को लोग ज़्यादा फोकस करेंगे, इसलिए आपको थोड़ा सा यूनिक टीम बनानी होगी ग्रैंड लीग में। तो रिसेंट के परफॉर्म देखोगे उससे थोड़ा सा अंदाजा आपको लग जाएगा। एवरेज स्कोर 150 का है, जबकि यहाँ पे हाई स्कोर 210 का बना है, जो कि श्रीलंका की टीम बनाए थे 2018 में। लो स्कोर 116 का है, जो कि 9 विकेट इस ग्राउंड पे गिर चुके हैं। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो बिलो 150 चार बार बने हैं, 150 से 170 दो बार और 170 से 190 एक बार और 190 प्लस एक बार बने हैं। तो यहाँ पे जो रिसेंट के कुछ मैच खेले गए हैं, सारे के सारे मैच वुमेन वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि श्रीलंका पहले बैटिंग करके पैंसठ रन मारे थे नौ विकेट पर, इंडिया चेस करने में एक सौ इकहत्तर रन मार दिए थे दो विकेट पर। यहाँ पे देखोगे कि पेसर को फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट मिला था, सेकेंड इनिंग में कोई भी विकेट नहीं मिला था, जबकि स्पिनर को चार विकेट फर्स्ट इनिंग में और सेकेंड में दो विकेट मिला था। उससे पहले श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच मैच हुआ था, जबकि श्रीलंका पहले बैटिंग करके 122 रन मारे थे छः विकेट पर, पाकिस्तान चेस करने में इस मैच को लॉस कर गए थे सिर्फ एक रन से, जबकि यहाँ पे पेसर को एक विकेट मिला था फर्स्ट इनिंग में, सेकेंड में कोई विकेट नहीं मिला था, जबकि स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में पाँच विकेट और सेकंड में चार विकेट मिला था। तो उससे पहले इंडिया और थाईलैंड के बीच मैच हुआ था, इंडिया पहले बैटिंग करके 148 रन मारे थे छह विकेट पर, थाईलैंड चेस करने में सिर्फ चौहत्तर रन मारे थे नौ विकेट पर। यहाँ पे पेसर को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट और सेकंड इनिंग में सात विकेट, जबकि स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट और सेकंड में एक विकेट। उससे पहले श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच मैच हुआ था, यहाँ पे श्रीलंका पहले बैटिंग करके 112 रन मारे थे, पाकिस्तान चेस करने में 113 रन मार दिए थे पाँच विकेट पर। यहाँ पे भी देखोगे सिर्फ सेकेंड इनिंग में पेसर को दो विकेट मिला था, जबकि स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में आठ विकेट और सेकेंड इनिंग में तीन विकेट मिला था।
इन दोनों के बीच हेड टू हेड की बात करें तो टोटल नौ मैच खेले गए हैं, जिसमें छः मैच को अफगानिस्तान विन किए हैं और तीन मैच को बांग्लादेश विन किए हैं। तो कहीं ना कहीं ये स्कोर से लग रहा है कि अफगानिस्तान स्ट्रॉन्ग है, लेकिन रिसेंट में इंग्लैंड जैसी टीम को इस साल दो मैच हरा कर आ रहे हैं बांग्लादेश, और रिसेंट में ठीक ठाक नज़र में रिसेंट में ठीक ठाक रिदम में इनके प्लेयर भी दिख रहे हैं। अगर लास्ट के पाँच मैच की बात करें तो चार मैच विन करके आ रहे हैं। वही अफगानिस्तान अगर लास्ट के पाँच मैच की बात करें तो तीन मैच ये भी विन किए हैं, जिसमें दो मैच पाकिस्तान को हरा कर आ रहे हैं। तो यहाँ पे कंपेयर करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन जब हम लोग एक एक प्लेयर के परफॉर्म देखेंगे, हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, जिससे आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। अगर आपको रियल में प्रॉफिट बनाना है तो फिर बल्लेबाजी एप्लीकेशन पे आ जाओ। यहाँ पे आप और फर्स्ट डिपॉजिट करोगे, सपोज that कि अगर आपने सौ रुपया डिपॉजिट किया तो दस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलते हैं, तो आपके पास एक सौ दस हो जाएंगे। क्योंकि आपको भी मालूम है कि फैंटेसी खेलने के लिए, टीम बनाने के लिए आपको डिपॉजिट करने ही होंगे। आपके वॉलेट में बैलेंस नहीं रहेंगे तो आप टीम टीम ज्वाइन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप दस रुपये डिपॉजिट करोगे तो दस रुपये के कॉन्टेस्ट भी खेल सकते हो। आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग हर जगह आसानी से बोनस यूज कर पाते हो। और सबसे बड़ी बात होती है कि यहाँ पे जो कमीशन होता है वो बहुत ही कम होता है, जबकि अदर फैंटेसी के जैसा ही प्रॉफिट दिया जाता है। तो यहाँ पे प्रॉफिट ज़्यादा है और आसानी से आप जब एंट्री फीस को सेव करोगे तो ऑफिशियली बात है कि आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, जबकि छोटे से छोटे अमाउंट के कॉन्टेस्ट खेल सकते हो और बड़े से बड़े। तो यहाँ पे जीतना काफ़ी आसानी होता है मेंबर कम होने के कारण, जबकि आप एक टीम से इस जगह पे आप दस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, जो कि टीम बनाने में आपको काम आएगा। और यहाँ पे जो यूनिक होता है स्टेट फैंटेसी, आपको उसी मैच से रिलेटेड ढेर सारे सवाल मिलेंगे। जैसा कि ये देख रहे हो, ये एक सवाल है Bangladesh will win the T twenty match against Afghanistan. दूसरा है कि there will be two more wicket than entire match, मतलब कि पूरे मैच में दो विकेट या उससे ज़्यादा विकेट गिरेंगे। और पहला है कि बांग्लादेश अफगानिस्तान के खिलाफ मैच जीतेंगे। तो मेरे हिसाब से बांग्लादेश मैच को विन कर जाएंगे और टी ट्वेंटी मैच है तो दो विकेट क्या है, यहाँ पे पूरी टीम ऑल आउट हो जाती है। तो अब खेलना कैसे है, जैसे ही प्ले नाउ पे जाओगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, ट्रू और फॉल्स का। तो यहाँ पे अमाउंट भी शो करते रहते हैं। यहाँ पे ट्रू में लोग ज़्यादा जा रहे हैं इसलिए पाँच पचास एंट्री लग रहा है। जैसे ही आप खेलोगे तो यहाँ पे आपको एंट्री शो करेगा, मतलब कि अगर एक कॉन्टेस्ट खेलोगे तो आपको छः रुपया लगेगा ट्रू पे, जबकि फॉल्स पे खेलोगे तो आपको चार पचास लगेगा। तो जितना आप एंट्री अपना अमाउंट को बढ़ा सकते हो। और यहाँ पे कॉन्टेस्ट कितना लगाना है आप शो यहाँ पे करेगा और यहाँ पे एंट्री शो करेगा, रिटर्निंग कितना मिलने वाला रहेगा वो शो करेगा। तो आप छः रुपये से छः हज़ार तक और यहाँ पे चार रुपये से चार हज़ार तक खेल सकते हो एक एंट्री में, जबकि लाइव मैच में भी खेल सकते हो। जैसे मैच स्टार्ट हो जाता है आपको कंडीशन मालूम हो जाता है कि कितना विकेट गिर गया है, कितना रन बन गया है, कितना वो कौन सी मैच टीम जीतने वाली है। तो आपको सारे सवाल मिलते रहेंगे, आप लाइव मैच में पैसा छापते रहोगे। काफ़ी बेहतर एप्लीकेशन है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके साइन अप हो जाना, वीडियो पे बने रहना। बांग्लादेश के पॉसिबल playing 11 की बात करें तो लिटन दास के साथ रोनी तलुकदार ओपनिंग करेंगे, नजमुल हुसैन संटू है, साकिबुल हसन, तौहीद रिडवाई, शमीम हुसैन, मेहदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद, नसूम अहमद, हसन महमूद, मुस्तफिजुर रहमान। तो ये इनके playing 11 है। जबकि बांग्लादेश के प्लेयर के रिसेंट परफॉर्म देखोगे, लिटन दास ओपनिंग करेंगे, रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का है, बड़े बड़े स्कोर खड़ा करते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन है, विकेट कीपरिंग भी करेंगे तो इसलिए विकेट कीपर से भी पॉइंट देंगे। हेड टू हेड में आठ मैच खेले हैं, 120 रन है, 15 का एवरेज है। हेड टू हेड में उतना कुछ खास नहीं है, जबकि वेन्यू में 2018 के बाद कोई मैच ही नहीं हुआ है, तो वेन्यू परफॉर्मेंस दिखाना उतना सही भी नहीं है। जबकि रोनी तलुकदार है जो कि इनकी इनका भी ठीक ठाक परफॉर्म है, रिसेंट में जो कुछ मैच खेले हैं उसमें ठीक ठाक नहीं रहा है, लेकिन काफ़ी गजब के प्लेयर हैं और इनको ग्रैंड लीग में आप ट्रम्प कार्ड के तौर पर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये भी एक ऐसे प्लेयर हैं जो कंसिस्टेंट है। रिसेंट में भी देख रहे हो कि बीच बीच में रन मार जाते हैं, लोग पूरी तरह से इग्नोर करेंगे, जबकि ये ओपनर बैट्समैन है, इसलिए मोस्ट है पिक हो जाते हैं, आप ट्राई जरूर कर लेना। नजमुल हुसैन संटू है और यहाँ पे इनका परफॉर्म देख सकते हो कि बीच बीच में ये भी परफॉर्म करते हैं, आप चाहे इग्नोर कर सकते हैं, वैसे जनरली लोग इनको लेकर आएंगे, लेकिन ये बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, अगर आप इसकी जगह पे एक बॉलर एक्स्ट्रा ट्राई कर लेते हो या एक ऑलराउंडर ट्राई कर लेते हो तो बेस्ट रहेंगे। मैं कहूँ सजेस्ट करूंगा आप इग्नोर कर देना, स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। साकिबुल हसन है, ये भी गजब के प्लेयर हैं, लास्ट मैच में तो फ्लॉप गए हैं, उससे पहले अड़तीस रन पाँच विकेट, उससे पहले बीस रन एक विकेट, उससे पहले एक विकेट एक विकेट, तो इस तरह से परफॉर्म है। और हेड टू हेड में भी दस मैच खेले हैं, एक सौ उनचास रन है, चौदह का एवरेज है और लगभग नौ विकेट भी है, तो इसलिए ये साकिबुल हसन सबसे ज़्यादा कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन भी रहेंगे। और बैटिंग ऑर्डर बहुत ही गजब का है, चौथे नंबर पर बैटिंग करते हैं और टीम जो ओपोनेंट टीम है वो भी इन्हीं के जैसा है, तो इसलिए इनके परफॉर्म आने की संभावना रहेगी। स्मॉल लीग में सेफ ऑप्शन है, आप कैप्टन के साथ जा सकते हैं। अगले प्लेयर तौहीद रिदवाई है जो कि रिसेंट फॉर्म आप इनका देख सकते हो, हेड टू हेड या वेन्यू परफॉर्मेंस नहीं है। शमीम हुसैन है, इनका भी ठीक ठाक परफॉर्म है, आप चाहें ट्राई कर सकते हैं, वेन्यू परफॉर्मेंस नहीं है। मेहदी हसन मिराज है, मेहदी हसन मिराज काफ़ी गजब के प्लेयर हैं और ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड रहेंगे। रिसेंट में कुछ मैच में ये फ्लॉप गए हैं, नहीं तो ये दो विकेट तीन विकेट इस तरह से निकालते हैं, जिस तरह से राशिद खान अफगानिस्तान की तरफ से मिलेंगे और काफ़ी टेक्निकल बॉलर है, तो राशिद खान को जनरली लोग सभी जानते हैं, लेकिन मेहदी हसन मिराज उतना ज़्यादा मैच नहीं खेले हैं इंटरनेशनल लेवल पे, लोग उतना ज़्यादा इनको सपोर्ट नहीं देंगे, लेकिन ये गजब के प्लेयर हैं। ग्रैंड लीग में ये भी एक ट्रम्प कार्ड के तौर पर प्लेयर है जिनको आप ट्राई कर सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। तस्कीन अहमद है, काफ़ी गजब के प्लेयर है, तीन विकेट चार विकेट दो विकेट इस तरह से निकालते हैं और यहाँ पे आप चाहें ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में captain vice captain. Small league के लिए ऑप्शन आपके कैप्टन वाइस कैप्टन के बहुत ज़्यादा रहेंगे, जबकि टीम बताऊंगा तो समझा दूंगा। नसूम अहमद है, इसको जनरली आप तब ट्राई करना जब इनकी टीम सेकेंड में बॉल कराते हैं, मतलब बांग्लादेश सेकेंड में बॉल कराएंगे, इनको ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में इग्नोर कर देना। हसन महमूद है, ये भी एक एक विकेट निकाल देते हैं, बाकी हेड टू हेड में एक मैच में दो विकेट है। उसके बाद मुस्तफिजुर रहमान है, नंबर वन प्लेयर है बांग्लादेश की तरफ से, लेकिन रिसेंट का जो हाल चल रहा है ना वो बहुत ही ख़राब चल रहा है। लेकिन ये ऐसे प्लेयर हैं, अगर ये तीन चार विकेट थोक में निकाल देते हैं, पेसर बॉलर हैं और बांग्लादेश की तरफ से मेन बॉलर माने जाते हैं। रिसेंट में परफॉर्म नहीं ठीक ठाक आने के कारण लोग इग्नोर करेंगे। आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन अगर इसकी टीम बनाते हो तो ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड में आठ मैच में ग्यारह विकेट है। स्मॉल अफगानिस्तान के पॉसिबल playing 11 की बात करें, रहमतुल्लाह गुरबाज है, शाहिद के साथ ओपनिंग करेंगे। इब्राहिम जडरान है, नजीबुल्लाह जडरान, मोहम्मद नाबी, करीम जन्नत, अजमतुल्लाह उमर जय, राशिद खान, फरीद अहमद, मुजीबुर रहमान और फजलुल हक फारूकी। तो ये इनके playing 11 है। प्लेयर के स्टैट की बात करें, रहमतुल्लाह गुरबाज है, विकेट कीपर हैं, रिसेंट में कुछ ऐसे मैच खेले हैं, काफ़ी गजब के परफॉर्म दिए हैं, ओपनिंग करते हैं, सेफ ऑप्शन रहते हैं। आप स्मॉल लीग में तो ट्राई कर लेना ही, ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड में छः मैच खेले हैं, उनहत्तर उनसठ रन है और ग्यारह का एवरेज है। जबकि मोहम्मद शहजाद है, इनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ये फ्लॉप प्लेयर है। वैसे ये भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी गजब के परफॉर्म करते हैं। आप चाहें ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, वेन्यू में या हेड टू हेड कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। इब्राहिम जडरन है, रिसेंट में काफ़ी गजब का परफॉर्म कर रहे हैं। आप चाहें इनके साथ वाइस कैप्टन भी जा सकते हैं ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग के लिए आप एज ए सेफ प्लेयर जाना ही। हेड टू हेड में एक मैच खेले हैं, बिरासी रन बयालीस रन मारे हैं। जबकि नजीबुल्लाह जडरान हैं, ये भी ठीक ठाक प्लेयर हैं और ये अपनी तरफ से कुछ ना कुछ परफॉर्म कर ही देते हैं। हेड टू हेड में बारह का एवरेज है, नौ मैच खेले हैं, एक सौ ग्यारह रन है। जबकि अगले प्लेयर की बात करें तो मोहम्मद नाबी हैं, जो कि रिसेंट के हिसाब से काफ़ी गजब के ऑलराउंडर देखे गए हैं। लास्ट के मैच में भी एक सत्रह रन एक विकेट, उससे पहले चौदह रन, अड़तीस रन दो विकेट और उसके बाद दो मैच में फ्लॉप भी रही है। हेड टू हेड में दस मैच में एक सौ उनचालीस रन है, चौदह का एवरेज है, जबकि छः विकेट भी है। अगले प्लेयर करीम जन्नत है, रिसेंट में एक एक विकेट तो निकाल ही लेते हैं, एक मैच में छप्पन रन भी बनाए हैं। हेड टू हेड में आठ मैच में चौदह रन है और चार ही विकेट है। आप चाहे इग्नोर कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। जबकि प्लेयर अजमतुल्लाह उमर जय है, देख सकते हो रिसेंट फॉर्म, बीच बीच में एक विकेट निकालते हैं। हेड टू हेड में चार मैच में इक्कीस रन है और पाँच विकेट है। अगले प्लेयर राशिद खान है, इनके बारे में तो ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, इंटरनेशनल पे कहर ढाक कर रखते हैं। हेड टू हेड में भी नौ मैच में सत्रह विकेट है, तो इसके बारे में कुछ कहना नहीं है। अब चाहे क्या फरीद अहमद है, फरीद अहमद दो विकेट एक विकेट जीरो जीरो एक विकेट, तो ठीक ठाक परफॉर्म है। हेड टू हेड का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। अगले प्लेयर मुजीबुर रहमान है, ये भी दो विकेट दो wicket zero wicket zero wicket, इस तरह से हेड टू हेड में छः मैच में सिर्फ दो ही विकेट है। अगले प्लेयर फजलुल हक फारूकी है, काफ़ी गजब के प्लेयर हैं और इनको आप ट्रम्प कार्ड के तौर पर ट्राई कर सकते हो। तो जनरली मैं आपको तीन ट्रम्प कार्ड बता दिया हूं, जिसमें इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। तो ये लगाकर चार हो जाएंगे, जबकि मैं टीम में बता, टीम बनाऊंगा तो उसमें बता दूंगा कि किस किस को ट्रम्प कार्ड के तौर पर ट्राई कर सकते हो। और तो जनरली अब दोनों टीम के playing 11 और प्लेयर के स्टेट देख लिए हो। अब आ गए हैं टीम पे, ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। अब सेफ जाना चाहें करीम जन्नत की जगह पे गुरबाज को ट्राई कर लेना और ये सेफ टीम हो जाएंगे। जबकि नजीबुल्लाह जडरान को भी जबकि नजीबुल्लाह जडरान को और नसीम हुसैन संटू को भी लोग ट्राई करेंगे, तो आप ट्राई कर सकते हो। जनरली मैं बॉलिंग और ऑलराउंडर को ज़्यादा फेवर दिया हूं और यहाँ पे ज़्यादातर स्पिनर को सपोर्ट रहता है, इसलिए वाइस कैप्टन राशिद को बनाया हूँ और साकिबुल हसन मेरा कैप्टन है। ग्रैंड लीग की बात करें, ग्रैंड लीग में यहाँ पे गुरबाज को रखा हूँ, लिटन दास को ड्रॉप कर दिया हूँ, जबकि मेहदी हसन मिराज को कैप्टन बनाया हूँ। और यहाँ पे आप नूर अहमद नूर अहमद को देखोगे आईपीएल में काफ़ी गजब का परफॉर्म कर रहे थे, यहाँ पे दो विकेट दो विकेट इस तरह से झाड़ रहे थे। तो यहाँ पे आप देखोगे जनरली अगर लो सिलेक्शन की बात करें तो नूर अहमद और यहाँ पे तलकुर, साथ में आप एक और देखोगे फारूकी, तो ये चार प्लेयर ऐसा देखोगे जिनका सिलेक्शन लो रहेगा, जबकि यहाँ पे स्पिनर को ज़्यादा सपोर्ट रहता है। आप राशिद खान या मोहम्मद नावी को भी कैप्टन बनाकर चलना, और वैसे नावी को हेड टू हेड में और बांग्लादेश के खिलाफ परफॉर्म भी करते हैं। जनरली मैं फ़िलहाल के लिए मेहदी हसन मिराज को कैप्टन बनाया हूं और साकिबुल हसन को वाइस कैप्टन, जबकि तस, तस्कीन अहमद को रखा हूं। तो यहां पे टॉस का कंडीशन लगेगा, जब ये टीम जब बांग्लादेश पहले बैटिंग करते हैं उस कंडीशन में है। तो फिलहाल के लिए ग्रैंड लीग की टीम और स्मॉल लीग की टीम ज्वाइन करने के लिए है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, तो आप टेलीग्राम भी जरूर से ज्वाइन कर लेना, जो डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा। Okay, thank you.